आज हम लेकर आए हैं आपके लिए बिना खीवाले हेल्धी लट्टू जिससे बनाना बहुत ही असान है तो चलिए शुरू करते हैं अपने हेल्धी लट्टू बनाना जिसके लिए हमें चाहिए सफेद तेल और रोस्त की हुई मूंफली जिसको दरदरा कूट लिया है कट्टू कस किया हुआ नारियर कट्टू कस किया हुआ गुड तोड़ी से काजू बदाम जो कि हमने क्रश कर लिए हैं और यह हरी लाइची के दाने जिसको हमने दरदरा पीस लिया है तो सबसे पहले हमने अपनी कड़ाई गरम कर लिए और इसमें हम नारियल जो कि हमने कट्टू कस किया था इसे दून लेंगे थोड़ा सा हल्का सा रोस्त कर लेंगे मेडियम फ्रेम पर हुआ तो देखिए हमारा नारियल ब्राउन होगे है तो अब हम इसको निकाल देंगे एक बॉल में इसको हम बॉल में निकाल लेके है और आप इसमें डाल देखें आपने तेल इसे बॉल्टू कर देखें अब हलका रोस्त कर लेंगे तो यह हमारे तेल रोस्त हो रहे है इसमें हम अपने जो गाजु बना में क्रेश की होई थे तो यह दाल देते हैं वह थोड़ी से रोस्त होगे इसको आप हलका रोस्त कर देखें तो यह तेल भी हमारे गुन चुक हैं तो इसको भी हम निकाल लेके आपने पाउज में तो हमारा नारियल कद्दुकस के वह नारियल तिल और जो हमारे काजु और बदाम है और साथ में यह हमने मुंफिली भी सी में एड़ कर देते अब हम अपनी कडाई में यह गोड डाल देते हैं और इसको चला देते हैं जबता हमारे को मेल्ट ना हुझे तो चलाते देंगे यह देखें हमारा गोड पूरा मेल्ट हो चुका है अच्छे से चला देंगे कि इसमें गाठे ना पड़े एक मिनट तो और इसको चादा गाडा नहीं होने देंगे अब इसमें हम अपना मसाला एड कर लेंगे जो हुझे अब यह सारा मसाला में एड कर देते हैं और इसको जल्दी से चला दे अच्छे से टाकि गोड इसमें जमें अच्छे से मिक्स कर देंगे आप यह दिए एक मिक्स कर देंगे अब इसमें आधी चमच एलाइची पॉडर गाल देंगे जो पूटी वी थी खुष्भू के अब हम इसको निकाल लेंगे नेवाल में आप इसको दो मिनट के लिए ठंडा होने के लिए रख देते हैं अब हमारे लड़ू का जो मिक्सर है वो थोड़ा ठंडा हो चुका है तो इसको गरम-गरम हलका-टा गरम हे यह तो इसी में हम सीपला बनाएंगे तो हातों मैं पहले ठोडह सा घी लगा लेते हैं जिससे हमारा मसाला चिपके न और अब इसके लड़ू बनालेंगे अराम से यह देखिए इस तरह यह गूल लड़ू बन गये तयार हो गए हमारे इसी तरह से दूसरा लट्डू भी बना लेते हैं, यह देखिए एक दम गोल, तो ऐसे हम अपने सारे मसाले के लट्डू बना लेंगे, जल्दी जल्दी, तो देखिए हमारे लट्डू बनकर तयार हो गए हैं, और देखने में बहुत अच्छे लग रहे हैं, एक मैं तोड़ देखे कितनी आराम से तूट रहे हैं और खाने में भी बहुत स्वाधिस्ट हैं आप इसको आराम से खा सकते हैं तो कैसे लगे आपको यह हमारे हैल्दी बीना घी वाले लड्डू जो खाने में भी स्वाधिस्ट हैं मगर साथ ही इसमें मिलेंगे आपको बहुत सारे बेनेफिट जिसमें आपको मिल रहे हैं बहुत सारे प्रोटीन और विटामिन्स जो आपकी हैल्थ को भी अच्छा रखेंगे तो जल्दी से ट्राइब कीजिए आप इस पार सर्दियों में हमारे यह हैल्दी बीना घी वाले और अगर आपको मेरी यह वीडियो पसंद आई हो तो प्लीज लाइक शेयर और कमेंट करना बिल्कुल ना भूलेगा और अब तक आपने अगर मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज जल्दी से सब्सक्राइब कर दीजिए जिससे मैं और नई रेसिपी आपके अपने चैनल पर